दोस्तों, मेरा नाम है नसीम और आप सभी लोग जानते होंगे मैं sarkari DNA के नाम से एक यूट्यूब चैनल चलाता हूं, जिसमें कि आप सभी को गवर्नमेंट स्कीम और जो भी गवर्नमेंट की तरफ से कोई अपडेट आते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट्स अगर आपको बनाना है तो उसके लिए हम कंप्लीट आपको ट्यूटोरियल प्रोवाइड करते हैं, जिसमें कि आप सभी लोग घर बैठे ही बहुत सारी सर्विसेज को एक्सेस कर पाते हैं। आपको किसी भी जगह पर दौड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आज मेरे चैनल के साथ में कुछ अजीब सा हुआ। मैं अभी बैठा हुआ था अपने ऑफिस में और कुछ डिस्कशन हो रहा था, तभी एक हमारे सब्सक्राइबर का कॉल आया कि हमें सर आपके कोई वीडियोज़ नहीं मिल पा रहे हैं, सर आपका चैनल यूट्यूब सर्च इंजन में गायब हो चुका है। तो मैं भी शॉक्ड रह गया। मैंने देखा कि मैंने भी तुरंत अपना कंप्यूटर ओपन किया, मैंने सर्च किया तो मेरे कोई वीडियोस वहाँ पे नहीं थे, सारे वीडियोस गायब हो चुके थे। फिर मैंने जो स्टूडियो होता है यूट्यूब स्टूडियो, उसमें लॉगिन किया जहाँ से हम वीडियोस अपलोड करते हैं। तो वहाँ पर जैसे मैंने लॉगिन किया तो मेरे चैनल का जो लिंक है वहाँ से गायब हो चुका था, यानी कि हम अपने चैनल के नेम को भी वहाँ तक नहीं देख पा रहे थे। तब जाकर के हमने ईमेल पे चेक किया तो अभी करीब 20 मिनट पहले मेरे पास में मेल आया है यूट्यूब इंडिया की तरफ से, जिसमें कि यूट्यूब की तरफ से कहा गया है कि आपका जो एक वीडियो है जो कि आपने एक साल पहले शूट किया था, उस वीडियो में आपके कुछ कमी है, कुछ आपने वायलेशन किया है, जो कि था पासपोर्ट अप्लाई के बारे में मैंने बताया हुआ था, जिसमें भी मैंने आप सभी को जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है सारी ही बिल्कुल एग्जैक्ट सही इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड किया है। लेकिन यूट्यूब का कहना है कि आपने यूट्यूब के जो रूल्स हैं उनको वायलेट किया है, आपने कोई भी नियम का उल्लंघन किया है। लेकिन यहाँ पर मैं बता दूं कि यूट्यूब पे करीब मैं दो साल से काम कर रहा हूं। जिस वीडियो की यहाँ पर बात की जा रही है उस वीडियो में मैंने कोई भी यूट्यूब के रूल्स अपनी जान में वायलेशन नहीं किए हैं। जो भी मैं वीडियो बनाता हूं अगर कोई भी पर्सनल इंफॉर्मेशन उसमें दिखती है तो मैं इसे ब्लर कर देता हूं। यहां पर अगर कुछ डिटेल मैं आपको शो भी करता हूं तो उसमें किसी भी ह्यूमन की वो डिटेल नहीं होती है, उसमें मैं आप सभी को डमी डिटेल फिल करके दिखाता हूं जिसमें किसी की भी सिक्योरिटी को कोई भी खतरा नहीं है। लेकिन YouTube को शायद लगा है कि वो जो डिटेल है किसी ह्यूमन की है, तो इस वजह से उन्होंने मेरे चैनल को डिलीट किया है। तो इसलिए आप सभी से यहाँ पर रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल को प्यार करते हैं, आप चाहते हैं कि sarkari DNA का जो यूट्यूब चैनल है वो वापस आना चाहिए, तो आप यूट्यूब इंडिया को इसके लिए ट्वीट कर सकते हैं। यूट्यूब इंडिया को ट्वीट किस तरीके से करना है इसके लिए मैं आप सभी को अभी ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। आप सभी लोग इसके लिए हमें सपोर्ट करें।
तो हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए, उसे दोबारा से पाने के लिए आप सभी को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, जहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ट्विटर का पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको पहले से ही मेरे एक ट्वीट देखने को मिलेगी। आपको रीट्वीट करने के लिए यहाँ पर जो आइकन दिया गया है रीट्वीट का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर रीट्वीट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपका जो ट्वीट है कंप्लीट हो जाता है। इसी के साथ में अगर आप चैनल के बारे में कुछ लिखना चाहते हैं, यूट्यूब को आप सजेशन देना चाहते हैं, तो यहाँ पर कोट रिट्वीट का ऑप्शन मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप चैनल के बारे में जो भी लिखना चाहते हैं, जिस तरीके से यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कुछ इस तरीके से ही आप मैसेज लिख सकते हैं।
और इसके बाद में आपको ऊपर की तरफ जो ट्वीट का ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से sarkari DNA चैनल को रिकवर करने के लिए आप अपनी तरफ से प्रयास कर सकते हैं। ये जो ट्वीट है आप अपने फ्रेंड सर्कल में जिन लोगों से भी करा सकते हैं उन लोगों से कराइए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे जो पोस्ट का एंगेजमेंट बढ़े और यूट्यूब इस पर एक अच्छा सा डिसीजन ले पाए।
पहले तो इस चैनल पर जिस पे आप वीडियो देख रहे हैं इसको आप सब्सक्राइब कर लें। इनकेस अगर चैनल रिकवर नहीं हो पाता है तो हम इस पर ही आप सभी को आगे से वीडियो दे पाएंगे। बाकी जैसे ही मेरा मेन चैनल रिकवर होता है उस चैनल पर आप सभी को लेटेस्ट वीडियो मिलने वाली है।